वेलकम टू मैस क्लासेज अब क्या करेंगे इसका और इसका मंटिप्लाइ करेंगे इन्टू एक्सपार प्लस यसपार प्लस जेड़ इसपार टू एक्सवाई टू यजेड और टू जेड एक्स तो अलजेब्रिक फॉर्म को बहुत माइनूटली पढ़ना चाहिए याद अखना चाहिए और समझना चाहिए अब एक एक्जाम्पल है आपके लिए 2A प्लस 3B प्लस 4C का होल स्कार निकालना है इसका एक्सपैंशन करना है यहां मैंने डाला एक्सपैंड़ फॉर्म लिखना है इसका तो अलजेड प्लस 3B प्लस 4C तो मैंने क्या कहा था एक्स का स्क्वेर तो पहले बाले का स्क्वेर फिर इस y स्क्वेर देन b का स्क्वेर देन c का स्क्वेर इंटू 2 इंटू A B तो 2 और A की जगा क्या था 2A, B की जगा क्या था 3B प्लस 2 इंटू B C तो B की जगा 3B और C की जगर 4C, प्लस 2 इंटू CA, 2 इंटू C की जगर 4C and A की जगर 2A था, जस्ट अब इसको क्या करना है, हमें multiply, 4, 2A इस्पार था, 4A इस्पार, 9B इस्पार, 16C इस्पार, 2 तू जगर 4, 4 तू जगर 12, A इंटू B, 2 तू जगर 6, 4 जगर 24, BC and 2 तू जगर 8, 2 जगर 16, CA, हम जगर साइकलिक और में इसको यादखना चाहिए, यहाँ A है, B है और C, तो A इंटू B, B इंटू C और C इंटू A, clear, अब इसी चीज़ का एक और एक्जाम पर देखे, यह प्लस बलत था, तो जगर आसान दिखता है expansion करना, minus में दिया हुए 3A, minus 5B, minus C का whole square निकारना, तो इस form को कभी भी change नहीं करना है, कैसे बतार हम आपको, 3A का square, B का square, C का square, पहले A की जगरते लिए, plus लिखना है, plus लिखे, minus क्या होगा, और plus क्या होगा, वाद में decide करेंगे, formula के हिसाब से लिखते है, B का square, then C क्या दिया हुए, minus C का whole square, then plus 2AB, तो 2 इंटू A की 3, और B minus B, तो 2 sign एक साब नहीं लिख सकते है, इसे multiply है, bracket में डाल दिया है, मैंने, 2BC, 2 into B into C, 2CA, 2 into C into A, अब इसी को देख लें क्या होगा, 3 का square, 9, minus का, minus में दो बार multiply करेंगे, positive हो जाएगा, plus 25B square, minus में minus का multiply होगा, C square, plus C square, ये plus और ये minus multiply हो जाएगा, minus होगा, 3, 2, 6, 6, 5, 30AB, ये यही पर plus हो जाएगा, then plus का plus से साथ multiply होगा, क्या होगा, फिर plus ही मिलेगा, so, plus 10BC, and lastly, 3 into C into 2, 3 to 6, AC plus into minus, minus 6CA, now, अब आएगा, कि इसको factor है, ये तो domain expansion दिखा है, अब ये सवाल आएगा, factorization में, कि 4X square, Y square, Z square, minus 4XY, 2YZ, and 4X, अगर इस तरह के form है, तो तुरत आपका IQ काम करना चाहिए, कि ये पूरा block, किसी-किसी formula पर काम कर रहा है, that is, A square, B square, C square, पहले इस पर देख लेंगे, अगर नहीं आएगा, 2 टेगा, तो फिर जो दूसरा method होगा, उसका utilize करेंगे, so 4X square, Y square, Z square, minus 4XY, 2YZ, and plus 4XZ, so 4 का X square दिया हुआ है, इसको लिख सकते हैं, 2X का whole square, minus Y का whole square भी करेंगे, तो plus मिलेगा, minus क्यों होगा, वो मैं बताता हूँ आपको, Z का whole square करेंगे, तो Z square, यहाँ actually दो जगा minus दिख रहा था, confirm दी, या तो यहाँ पहले plus होता है formula में, या तो X minus है और नहीं तो Y, दोनों में से कोई एक चीज़ ऐसा है, जो minus है, अगर X minus होता, तो X, क्या लिखते हैं हम लोग, A square, B square, C square, A, B, C, ऐसे लिखते हैं हम लोग, तो अगर यहाँ पर दिया हुआ है A, B और C, तो A और B का जबना होगा तब भी minus होगा, और B और C का जबना होगा, तब भी minus होगा, C और A का जबना होगा, तब भी minus होगा, तीन case बन रहते इसमें, लेकिन हमको दिख रहा था यहां XY का case और YZ का case, इसका मतलब अगर Y और X, XZ का case कैसा दिख रहा था, इसका case कैसा दिख रहा था, positive था, तो यह दोनों positive होंगे, तो बीच वाली संख्या क्या होगी, Y के अस्थान पर आने वाली संख्या ही minus बनेगी, A square, B square, C square, minus 4XY, minus 2YZ, and plus 2JZ, यह पूरा format, यह change हो गया, A plus B plus C के whole square पर, that is 2X plus minus Y plus Z का whole square, ना, इसी चीज़ को हम लोग लिख सकते हैं, 2X minus Y plus Z का whole square, okay, thank you.